Go to your classes now. I shall see what I can do in this matter the day after tomorrow. इसमें सेंटेंस देखो तो एक सेंटेंस ये है, you may go to your classes now, एक सेंटेंस ये हो गया। और दूसरा सेंटेंस है I shall see what I can do in this matter the day after tomorrow. इसका मतलब इस वाक्य में, Narration के इस वाक्य में एक रिपोर्टिंग वर्ब है और रिपोर्टेड स्पीच में दो सेंटेंस हैं, लेकिन संयोग से दोनों सेंटेंस सेम हैं, यानी ये भी एसर्टिव सेंटेंस है और ये भी एसर्टिव सेंटेंस है। यदि ये दोनों सेंटेंस अलग अलग होते तो रिपोर्टिंग वर्ब को दो बार चेंज करना पड़ता, लेकिन दोनों ही सेंटेंस एक ही में है, इसलिए कुछ करना नहीं है, बल्कि यहाँ एंड जोड़ एंड लगा के दोनों सेंटेंसेस को जोड़ देना है। इसका मतलब सीधा सीधा बना देंगे तो ये बनेगा सेड टू को टोल्ड में बदल देंगे, यानी हो जाएगा the principal told the students that you, you second person का प्रोनाउन, तो ऑब्जेक्ट के पास ऑब्जेक्ट क्या है, the students, यानी यहां होगा होगा दे, प्लूरल नंबर है स्टूडेंट्स, सिंगुलर नंबर रहता तो ही, प्लूरल नंबर है तो दे। उसके बाद मे, मे का पास्ट टेंस क्या होगा, माइट। उसके बाद go to your second person का प्रोनाउन फिर पहुंचा स्टूडेंट्स के पास तो हो जाएगा their classes, now का हो गया then. अब यहां फुल स्टॉप के स्थान पर क्या हो जाएगा, एंड, क्योंकि अब दोनों सेंटेंसेस को जोड़ना है, एक सेंटेंस बना देना है, तो then and I गया फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन प्रिंसिपल के पास, तो लिखेंगे ही, यस। अब ही के साथ विल, तो विल का पास्ट टेंस होगा would, he would see what, I गया फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन फिर प्रिंसिपल के पास तो हो जाएगा he could, can का past tense could do in this का हो गया that, this का that matter the day after the next day. हो गया। Savitri said, O Yama the powerful lord, you have promised me a hundred sons, I do not wish for heaven itself without my husband. कहने वाला कौन है? सावित्री ने कहा किसको? यम से। अब इसमें क्या है कि सावित्री ने यम से कहा, ये यहां होना चाहिए ऑब्जेक्ट के रूप में, और the powerful lord, powerful lord भी किसको कहा? यमराज को ही कहा। तो ये the powerful Lord क्या है? एड्रेस है। इसमें एक एक्स्ट्रा रूल ऐड करेंगे, एड्रेसिंग एज। और यम क्या है? तो यम यानी सावित्री ने यम से ही कहा संबोधित करते हुए, इसलिए यम क्या हो जाएगा? ऑब्जेक्ट। यानी जब हम लिखेंगे तो अब मान लेंगे, ये हमें मान लेना है कि Savitri said to Yama O powerful lord, यानी संबोधित किया, हे शक्तिशाली ईश्वर, ठीक ना। तो ये एड्रेसिंग में होगा और ये ऑब्जेक्ट में जाएगा। ये दोनों ही वर्ड कहाँ फिट करने हैं ये हमें समझना है। तो अब बनाएंगे तो हो जाएगा Savitri told Yama, sorry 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 miss हो गया, क्योंकि एड्रेसिंग का प्रयोग पहले करना होता है, तो पहले एड्रेसिंग वाले वर्ड को लेंगे, यानी यहां होगा addressing as the powerful lord, यहां लगा दो comma, Savitri told Yama that, क्योंकि एसर्टिव सेंटेंस ही है आगे का sentence, you have promised me a hundred sons, ठीक है। तो यू गया किसके पास अब? You second person का प्रोनाउन, ऑब्जेक्ट क्या हो गया? यमा, यमराज, यानी he, that he had promised Me, मी किसके पास गया? मी फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन पहुंच गया सावित्री के पास, यानी her, promised her a hundred sons. ठीक है, चूंकि सेंटेंस सेम है तो सेम सेंटेंस दोनों, यानी ये भी असर्टिव का है और ये भी असर्टिव का ही था, तो दोनों असर्टिव के हैं, तो एंड से जोड़ दो हो जाएगा, यानी हंड्रेड सन्स एंड फिर आई गया किसके पास? सावित्री के पास, तो सावित्री यानी she and she do not का हो जाएगा did not, she did not wish, she did not wish for heaven itself without my, my पहुंचा सावित्री के पास तो हो जाएगा हर हस्बैंड। हुआ। क्वेश्चन देख लो फिर से, क्वेश्चन है Savitri said O Yama the powerful lord, you have promised me a hundred sons, I do not wish for heaven itself without my husband. तो हो जाएगा पहले एड्रेसिंग, यानी addressing as the powerful lord, Savitri told Yama that he had, he किसके लिए है? यम के लिए, यू यू को चेंज किया, he had promised her a hundred sons and she did not wish for heaven itself without her husband.